ग्रामीण डाक सेवक वैकेंसी का फॉर्म भरने के लिए गूगल पर जीडीएस लिख के सर्च करेंगे। सबसे ऊपर जो वेबसाइट आ रही है इसे ओपन कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद फॉर्म भरना होगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है और उसके बाद आप यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करके फॉर्म भरेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप फीस पेमेंट करेंगे। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्टूडेंट की बेसिक डिटेल आएगी, मोबाइल नंबर आएगा और ईमेल आईडी। यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होगा, ओटीपी जाएगा तो दोनों को यहाँ पर दर्ज करेंगे और वैलिडेट मेल और वैलिडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक करेंगे और ओटीपी देंगे और वेरीफाई कर देंगे। यहाँ पर ओटीपी थोड़ा सा अटपटा आता है, इसमें अल्फ़ाबेट में आता है ए बी सी इस प्रकार का, तो वो आप देख लीजिए। यहाँ पर नॉर्मल जो आधार ओटीपी आता है उस प्रकार का ओटीपी यहाँ पर नहीं आता, तो आप वो ओटीपी अपने हिसाब से देखकर और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों को यहाँ पर वेरीफाई कर लीजिए। वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर स्टूडेंट का नाम आएगा। सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ देखिए, जो नाम है वो दसवीं की मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके बाद फादर का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब दसवीं की मार्कशीट के हिसाब से जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ये ऑप्शन ट्रांसजेंडर के लिए कम्युनिटी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यानी आपकी कास्ट कैटेगरी कौन सी है, जनरल है, ओबीसी है या सीएसटी है, वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दसवीं आपने कौन से स्टेट से पास किया वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर दसवीं कौन से साल में पास की है, पासिंग ईयर आपको मार्कशीट पर मिल जाएगा, वहाँ से देखकर यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए हमने दो हज़ार अठारह में पास किया है तो हम यहाँ पर दो हज़ार अठारह सेलेक्ट कर लेंगे, ये रहा, तो ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड दर्ज करना वो ये कैप्चा कोड यहाँ पर दर्ज करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे। पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, ओके करेंगे। बाकी डिटेल आपको अब भरनी होगी। इसमें सबसे पहले यहाँ पर आपको स्टूडेंट के आधार नंबर भरने हैं जो कंपलसरी नहीं है, तो यहाँ पर भर दीजिए। उसके बाद अगर स्टूडेंट विकलांग है तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं और विकलांग कैटेगरी भी यहाँ पर बताएंगे, नहीं तो आप नो रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर दसवीं की लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, कौन सी लैंग्वेज में आपने दसवीं की है, तो यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लेना है, ओके करना है। उसके बाद यहाँ पर आप एम्प्लॉयमेंट हो या नहीं तो यहाँ पर ये यस या नो कर सकते हो। यहाँ पर फोटो अपलोड करना है, 200 डीपीआई से कम होना चाहिए, 50 केबी से 200 डीपीआई में होना चाहिए, 50 केबी से कम। उसी तरह से सिग्नेचर 200 डीपीआई में 20 केबी से कम, ये दोनों अपलोड करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर प्रीव्यू आएगा, एक बार ध्यान से ये सारी डिटेल चेक कर लीजिए। अगर आपको सारी डिटेल सही लगती है तो चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट करते यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएंगे, आप इन्हें नोट करके रख लीजिए, क्योंकि जब आप दोबारा लॉगिन करेंगे तो ये नंबर आपको चाहिए होंगे। उसके बाद कंटिन्यू टू अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप अपना स्टेट चुनेंगे, तो यहाँ पर चलिए हम अपना स्टेट चुन लेते हैं, राजस्थान। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अभी रजिस्ट्रेशन में आपने जो नंबर दिया है उस पर ओटीपी जाएगा, तो यहाँ पर आप ओके करेंगे, वो ओटीपी यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद ये कैप्चा कोड देंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद फॉर्म शुरू हो जाएगा, जिसमें सबसे पहले एड्रेस भरना है। वर्तमान पता में आप अपना घर नंबर, विलेज, पंचायत, यहाँ पर पिन कोड दर्ज कर देंगे। अब वर्तमान पता और अगर आपका स्थायी पता एक ही है तो चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो एड्रेस होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा, लेकिन अगर आपका परमानेंट एड्रेस यानी स्थायी पता अलग है तो आप अलग अलग भी भर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आप बोर्ड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर राजस्थान 2018 आ चुका है, हमने दसवीं की है। उसके बाद आपने कौन से बोर्ड से और कब की है, जैसे अजमेर बोर्ड से आपने मान लीजिए की है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। जैसे एक एक दो हज़ार बारह से अब तक के बीच में अगर आपने अजमेर बोर्ड से की है, साधारण दसवीं की है, तो आप ये वाला ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। नहीं तो आप यहाँ पर सत्रह अठारह में और विधि है जो सब्जेक्ट वाला ऑप्शन है इससे की है, तो यहाँ पर आप नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। लेकिन नॉर्मल अगर आपने एक एक दो हज़ार बारह से अब तक की है तो ये वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। टिल now यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है एक एक दो हज़ार बारह के आगे, तो ये ऑप्शन सेलेक्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपको मार्क्स का ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि अजमेर बोर्ड में मार्क्स मिलते हैं, ग्रेड वगैरह नहीं है, तो मार्क्स आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सब्जेक्ट वाइज नंबर भरने हैं, इंग्लिश में आपको कितने मिले हैं और हिंदी में कितने मिले हैं, मैथ में कितने मिले हैं, ये सब आपको दसवीं की मार्कशीट में आसानी से देखने को मिल जाएंगे। तो वहाँ से देखकर यहाँ पर आप भर दीजिए। मैं उदाहरण के लिए जैसे हिंदी में मान लीजिए सतहत्तर भर देता हूँ, मैथ में यहाँ पर मैं भर देता हूँ, देखिए ये दसवीं में मान लीजिए किसी के इकसठ आए हैं, कि इस तरह से भर दीजिए। और यहाँ पर थर्ड लैंग्वेज आपकी कौन सी थी, संस्कृत थी, पंजाबी थी, वो दसवीं की मार्कशीट में लिखा है और आपको पता होगा, वो यहाँ पर सेलेक्ट करके और उसमें कितने नंबर आए वो भी यहाँ पर आप भर दीजिए। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डिवीजन सेलेक्ट करेंगे, कहाँ के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो मैं बीकानेर डिवीजन सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर ऑफिस है, तो कौन से ऑफिस के लिए सबसे पहले आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप अपनी प्रेफरेंस भरेंगे। पहली चॉइस आपकी कौन सी है, जैसे हम एग्जाम सेंटर के लिए लेते हैं ना, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर आप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड इस तरह से सभी चॉइस आप भरेंगे कि अगर आपका सिलेक्शन हो तो सबसे पहले कौन से में हो, दूसरे नंबर पर कौन सा हो, तीसरे नंबर पर कौन सा हो, अगर ये नहीं तो ये हो, ये नहीं तो ये हो, इस तरह से। तो मान लीजिए हमारी पहली चॉइस ये है, उसके बाद दूसरी चॉइस ये है, तीसरी ये है, इस तरह से हम कंटिन्यू भर देंगे। आप चाहें तो अपने हिसाब से ऊपर नीचे आगे पीछे कुछ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए मैं सातवीं चॉइस यहाँ पर भर देता हूँ, आठवीं, नौवीं और उसके बाद दसवीं। उसके बाद आगे भी मैं भरना चाहता हूँ, यहाँ पर आप चाहें तो सभी प्रेफरेंस अपने हिसाब से भर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ग्यारह बारह तेरह मैं भर देता हूँ, ग्यारह हो गया, ये बारह नंबर हो गई, ये तेरह नंबर प्रेफरेंस हो गई। तो यहाँ पर अगर हमें तेरहवीं मिलती है तो ये मिलेगी, चौदहवीं मिलती है तो ये मिलती है मिलेगी। इस तरह से आप अपने हिसाब से देख के भर दीजिए। यहाँ पर आप सभी भर सकते हैं या फिर आप के अच्छे नंबर है तो आप एक दो भी भर सकते हैं। तो ये हो गया। उसके बाद चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे और सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब एससी का फॉर्म है तो ओके करते ही तो यहाँ पर आप देखेंगे फॉर्म सबमिट हो चुका है, फाइनल प्रिंट आउट आ चुका है, क्योंकि इनको पेमेंट नहीं करना। एससी के स्टूडेंट और फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर पेमेंट का कोई ऑप्शन नहीं है, उनके लिए फ्री है फॉर्म। तो यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन आ गया, प्रिंट आउट लेंगे और यहाँ पर आप स्टूडेंट को दे देंगे, और अगर आपने खुद का फॉर्म भरा है तो अपने पास संभाल कर रख लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर सेव कर लेता हूँ। अब चलिए बात करते हैं जनरल और जिनके लिए पेमेंट होगा उनके लिए यहाँ पर जैसे आप सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर डेटा सेव हो जाएगा, ओके करेंगे। ओके करते यहाँ पर पेमेंट के लिए बोला जाएगा, यहाँ पर बताया जाएगा कि यहाँ पर अगर आपने एक बार पेमेंट कर दिया तो फॉर्म यहाँ पर आप चेंज नहीं कर पाएंगे और पेमेंट रिफंड नहीं होगा। मतलब पेमेंट के बारे में बताया जा रहा है कि एक बार पेमेंट कर दिया तो पेमेंट रिफंड नहीं होगा। तो ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस का ये फॉर्म है और इसमें सौ रुपये कट रहे हैं। पहले एस सी एस टी वाला था, वो एस सी वाला था, अभी ये ई डब्ल्यू एस का मैं आपको पेमेंट करके बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको मेक पेमेंट पर क्लिक करना है पेमेंट करने के लिए। तो पेमेंट के लिए जैसे मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पेमेंट गेटवे मिल जाएगा, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे।
जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं आप क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, यानी एटीएम कार्ड है तो आप ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन है, यूपीआई का भी ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉलेट का, और क्यूआर कोड वाला ऑप्शन सबसे सरल है, जिसमें यहाँ पर आप भीम यूपीआई सेलेक्ट करेंगे और मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, क्यूआर कोड आपके सामने आ जाएगा। इसे आप अपने गूगल पे, फ़ोन पे किसी से स्कैन करेंगे और यहाँ पर पेमेंट कर देंगे। चलिए मैं यहाँ पर पेमेंट कर देता हूँ फ़ोन पे से। जैसे मैं यहाँ पर स्कैन करके पेमेंट करूँगा, आप देखेंगे कि पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, फॉर्म सबमिट हो चुका है, ओके करेंगे और यहाँ पर फाइनल प्रिंट आउट आ जाएगा। ये प्रिंट आउट ठीक उसी प्रकार से आप प्रिंट निकाल के कस्टमर को दे देंगे या फिर आप अपने पास संभाल कर रख लेंगे। आई होप आपको video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो लाइक करिए, share करिए, चैनल को subscribe करना ना भूलें। इसी के साथ अगर आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रही है, आप कुछ भी जानना चाहते हो, बताना चाहते हो तो बेझिझक comment सेक्शन में लिखिए, हम जरूर बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। हमारी मेहनत के लिए लाइक ज़रूर करिए।